सो हे गाइस, आपका स्वागत है आज की वीडियो के अंदर और टाइटल आपने पढ़ लिया होगा। हम लोग unboxing करने वाले हैं realme 9 5G की। हाँ, एक महीना लेट आए हैं पर देर आए दुरुस्त आए। unboxing करूंगा, सारी चीज़ें आपको इस फ़ोन के बारे में बताने वाला हूं और क्या ये फ़ोन इस वक्त परचेज़ करने के लायक है या नहीं, इसके ऊपर मैं अपना ओपिनियन ज़रूर दूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई भी पार्ट स्किप ना करें ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। वीडियो शुरू करते हैं, पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल के ऊपर अगर आप लोग नए हैं तो नीचे लाल वाला बटन है उसको दबा के सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Let's begin. सो शुरू करते हैं unboxing. और अब मेरे पास डब्बा, भाई ओ भाई यार मैं गिर गया भाई साहब, गया भाई फ़ोन हमारा। अबे फ़ोन कहाँ है बे? कौन सी नई पैकिंग कर दी भाई रियलमी? अबे फ़ोन नहीं मिल रहा, फ़ोन नहीं मिल रहा यार, फ़ोन नहीं है। अबे unboxing की वीडियो है, फ़ोन नहीं है। अरे यार इधर रखा था ये, मतलब मैंने पहले unboxing कर ली।
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। unboxing करने का मतलब डब्बे से निकालना ही तो होता है, बस डब्बे से ही तो निकाला है। अब चलिए वापस रख देते हैं और फिर इसकी unboxing दोबारा करता हूँ और आप लोग देखते जाइए। तो आ जाइए, आ जाइए, अपन कहीं बैठते हैं। और सो मजाक तो ख़त्म हो गया, अब शुरू कर लेते हैं असली unboxing. फ़ोन का डब्बा मेरे पास में है तो मैं शुरू करता हूँ उसको खोलना और बताता हूँ आपको एक realme 9 5G के डिब्बे के अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले मैं आपको डब्बे का क्लोज व्यू दिखा देता हूँ। तो इसमें आपको फ्रंट में ऐसा देखने को मिल जाता है, पीछे हमको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं सारी चीज़ें लिखी हुई है जो फ़ोन के अंदर है, बट इसमें चार्जर मेंशन नहीं किया, मतलब वहाँ कमी होगी, तो वो 18 वॉट का मिलता है। सो ओके, हम इसको खोलना शुरू करते हैं। तो टेप वेप तो मैंने सब काट ही दिया है, इसको कर देता हूँ मैं साइड में। ओके, then सबसे पहले हमको यहाँ मिल जाता है कवर का ब्राउज़र, तो इसको हटा देते हैं। यहाँ पर हमको फ़ोन का कवर मिल जाता है जो कि एक नॉर्मल सा कवर है, कोई ज़्यादा क्वालिटी है नहीं इसमें। पीछे की साइड ग्रिप वाला कुछ देने की ट्राई करते तो अच्छा होता, बट दैट्स ओके. एक फ़ोन कवर जो फ़ोन के अंदर आता है उनसे हम ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। इसके बाद यहाँ पे कुछ किताबें हैं, कुछ कागजात है इस फ़ोन के, तो इनको वापस कवर में ही रख देता हूँ थोड़ी देर के लिए, वापस तुम यहीं चले जाओ। ओके, अब आता है हमारे पास हमारा realme 9 5G। सो सबसे पहले आपको उसका मैं क्लोज लुक दिखा देता हूँ। दरअसल मैंने इस फ़ोन के ऊपर दोस्तों प्रोटेक्शन की तरह चारों ओर सामान लगवा लिया है, तो ये आपको लुक देखने को मिल जाता है। इसमें थोड़ी शाइन देखने को मिल जाती है अगर आप लाइट वगैरह में जाते हैं, कई कलर्स दिखते हैं, रेनबो टाइप का इसमें आपको वेरी जो कैसे कहूँ शेड्स देखने को मिल जाते हैं जो काफ़ी अच्छे लगते हैं।
सो कैमरे का जो design है वो भी अच्छा लग रहा है। सो गुड वर्क Realme। और जो पंच होल display आपको राइट साइड में देखने को, लेफ्ट साइड में, टॉप लेफ्ट साइड में देखने को मिल जाती है। So that's also good. Okay, so मैं इसको एक सेकंड के लिए साइड में रख देता हूँ और डिब्बे पे ही रख दूँगा ताकि कुछ भी ख़राब ना हो। पन्नी को हटा देते हैं एंड इसके बाद ये प्रोटेक्शन, देन ये आता है हमारे पास चार्जिंग केबल जो कि हमको इसके चार्जर अडेप्टर के साथ मिलता है। तो ये अडेप्टर दोस्तों आपको 18 वॉट का इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाता है, जो कि ठीक ठाक है, बट लेकिन अगर यहाँ 33 वॉट या उससे ऊपर का देते तो काफ़ी अच्छा होता, क्योंकि इस वक्त इसी प्राइस रेंज के अंदर काफ़ी सारे कॉम्पिटिटिव फ़ोन्स हैं जिनके अंदर फास्टर चार्जिंग हमको अवेलेबल करा दी जाती है। तो अगर ये सारी चीज़ें होती, सिर्फ एक चार्जर की कमी मेरे को खल रही है यहाँ पर, बाकी सब इस फ़ोन में एक नंबर देखने को मिल रहा है इस प्राइस रेंज के अंदर। सो ठीक है, थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा क्योंकि एक बजट से बजट सेगमेंट में आप लोग घुस रहे हैं, सो इतना तो चलता है, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे फ़ोन के ऊपर, तो मैं इसको बूट कर लेता हूँ। तो चलिए हम इस फ़ोन को बूट कर लेते हैं दोस्तों, और मैं बताता हूँ आपको इसके अंदर हमें क्या-क्या माल मसाला मिल जाता है। सबसे पहले मैं इसका बूट स्टार्ट कर देता हूँ, फिर उसके बाद आगे बात करते हैं। तो यहाँ बूट स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले आपको बता दूँ, इस साइड आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर या पावर बटन कुछ भी कहिए, दोनों एक ही साथ यहाँ देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ आपको इस तरफ देखने को मिल जाते हैं वॉल्यूम रॉकर्स, जो रियलमी के आपको हर फोन में देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सिम ट्रे देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है इसका फ्रंट कैमरा, जो कि पंच होल display है, और साथ ही साथ आपको ये देखने को मिल जाता है। फिर दोस्तों आपको यहाँ रियर के अंदर यहाँ पे मिलते हैं ट्रिपल रियर कैमरा, चौथा आपको एक डमी देखने को मिलेगा जहाँ पे एआई देखने को मिल जाता है। तो design के लिए इसको रखा गया है, सो काफ़ी अच्छी design इससे निकल के आ रही है। रियलमी का लोगो मिल जाता है, एक रेनबो टाइप का, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, design इसमें देखने को मिल जाता है। फिर दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर 48 मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा सेंसर है, बाकी के दो कैमरा भी आपको परफॉर्म करते हुए दिख जाएंगे। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इस फ़ोन के अंदर हमको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। डायमेंसिटी, मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 का चिपसेट आपको यहाँ मिलता है। और बात करें हम लोग इसकी जो स्क्रीन है, ये आपको एलसीडी display देखने को मिलती है, और साथ ही साथ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है स्क्रीन रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज़ तक की, 60 हर्ट्ज़ के ऊपर आपको नॉर्मल देखने को मिलेगी। और साथ साथ आपको बताऊं तो ऑटो सेलेक्ट भी आप कर पाएंगे, अगर कई सारे ऐप्स जो है अपने आप शिफ्ट कर लेंगे अपने हिसाब से स्क्रीन रिफ्रेश रेट को। तो अपन ऑटो पर रख देते हैं। और साथ साथ आपको बता दूं यहाँ कलर टेम्परेचर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे। आई कंफर्ट के अंदर वही येलो स्क्रीन हो जाती है थोड़ी सी, जो आपकी आइज़ को दिक्कत नहीं देगी, ब्लू लाइट रिड्यूस कर देगी। ओके, तो चलते हैं अब आगे। यहाँ पे आप पासवर्ड वगैरह सेट कर सकते हैं। फ़ोन के अंदर आपको मैं अबाउट सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो Realme 9 5G है, एंड्रॉयड वर्जन 11 के ऊपर चल रहा है। सो जहाँ तक एंड्रॉयड वर्जन 12 देना चाहिए था, काफ़ी सारे फ़ोन्स के अंदर है। सो ये स्टेप अगर रियलमी करता तो काफ़ी आगे निकल जाता बाकी फ़ोन से इस प्राइस रेंज के अंदर।
Realme UI version 2.0 यहाँ देखने को मिलता है। एक्सपेक्टेड था कि 3.0 आ जाना चाहिए था क्योंकि रिसेंटली लॉन्च हुआ हुआ ये फ़ोन है दोस्तों। इसी साथ आपको बता दूँ फोर जी बी रैम और मेरे पास सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट मैंने लिया है। और साथ ही साथ आपको यहाँ मैं बता देता हूँ कि और तो क्या ही बताऊंगा, ये सारी चीज़ें हैं। Camera लेआउट खोल लेते हैं, आपको Camera लेआउट दिखा देता हूँ। ऑब्वियसली अगर आप रियलमी का फ़ोन यूज़ कर रहे थे तो Camera लेआउट आपको वही मिलता है जो पहले था। Night mode, video, photo, portrait, forty eight M P और मोर के अंदर काफ़ी सारे मिल जाते हैं, स्लो मोशन जैसे काफ़ी सारी चीज़ें। फ्रंट Camera के अंदर आपको एक फीचर दिखाता हूँ दोस्तों मैं, तो कैमरे को थोड़ा पास में लें। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, यहाँ देखिएगा आप, है ना, फोकस रखिएगा यहाँ पर। मैं फ्रंट Camera स्विच करूँगा तो देखना यहाँ पे आपको एक ब्लू सा शेड दिखा है। सो वाओ यार, काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। सो, कुछ तो अलग करने की कोशिश की गई है। सो, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको ए आई एनहेंसमेंट मिल जाता है इस फ़ोन के अंदर, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो फ़ोटोज़ आप काफ़ी अच्छी खींच पाएंगे इस फ़ोन के अंदर और साथ ही साथ काफ़ी ज़बरदस्त एक पावर पैक पैकेज आपको मिल जाता है ये इस प्राइस रेंज के अंदर, जहाँ पर आप सब कुछ कर पाएंगे ए टू जेड। अगर आप एक नॉर्मल फ़ोन यूसेज करते हैं, चाहे आप गेमिंग करें, फोटोग्राफी करें, या फिर आप लोग फ़ोन कॉल्स के लिए भी यूज़ कर ही सकते हैं। शायद ये फ़ोन है ना, अरे हाँ फ़ोन ही है, ठीक है। आप ये सारी चीज़ें इसके अंदर कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। सो ये वीडियो है मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ realme 9 5G से और आप लोग सुन रहे होंगे इसका नॉइज़ कैंसिलेशन आपको पता लग रहा होगा क्योंकि एक्सटर्नल माइक मैंने नहीं लगाया है। तो आप लोग खुद डिसाइड कीजिए। मैंने वैसे सुना है ठीक ठाक सा नॉइज़ कैंसिलेशन मुझे देखने को मिल रहा है। सो अब आपके ऊपर है, आपको डिसाइड करना है कि कैसा इसका नॉइज़ कैंसिलेशन आपको लगता है, क्या ये वर्थ ऑफ बाइंग आपके लिए है। सो इस वीडियो के साथ आप डिसाइड कर पाएंगे। इसके आगे की चीज़ें कुछ इमेजेस वगैरह और है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ओके गाइज, इसकी unboxing हो गई, इस फ़ोन के बारे में बात हो गई, इससे मैंने आपको फ़ोटोज़ दिखा दी, नाइट मोड फ़ोटोज़ दिखा दी, सब कुछ कवर मैं कर चुका हूँ। बस एक गेमिंग की चीज़ है तो वो भी मैं आपको जहाँ तक है कुछ वीडियोस के अंदर आगे ला के ज़रूर दिखाऊंगा, सेपरेट वीडियो बनाऊंगा उसकी भी, यार व्यूज़ तो सबको चाहिए होते हैं। अब मैं बता दूं क्या ये फ़ोन लेने लायक है इस वक्त मार्केट के अंदर। सो, दोस्तों जी हाँ बिल्कुल आप सही डिसीजन लेंगे अगर आप इस फ़ोन को परचेज़ करते हैं तो। काफ़ी सारे फ़ोन मार्केट में बैठे हैं, जैसे सैमसंग की तरफ से बैठा हुआ एक फ़ोन जिसका नाम है सैमसंग एम ट्वेंटी थ्री और इसी के साथ एक और फ़ोन है दोस्तों वहीं पर वो मोटोरोला की तरफ से है, Moto G fifty two and fifty one. So काफ़ी अच्छे अच्छे फ़ोन है इस मार्केट में, आई क्यू जी सिक्स भी है। बट अगर आप रियलमी के साथ जाना चाहते हैं तो ये आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन रहने वाला है। इसकी प्राइस रेंज के अंदर अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर काफ़ी अच्छा फ़ोन आपको मिल जाता है। सेल्स वगैरह इसकी चलती रहती है तो और भी थोड़े डिस्काउंट आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोग चैनल के ऊपर नए हैं तो नीचे लाल वाला बटन दब रहा है या नहीं दब रहा उसको चेक कीजिए। अगर वो अभी भी लाल है उसको सफ़ेद कीजिए दबा के, उसी के साथ बेल आइकन दबा दीजिए और ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि चैनल की सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे मिलती रहे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, साथ ही साथ शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, जो भी इस फ़ोन को लेने की सोच रहा है या कोई भी नया फ़ोन ले रहा है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ इंडिया के अंदर। अप्रैल ना ना मई का महीना चल रहा है, सो अच्छा फ़ोन है इस वक्त ये मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर। बाद के अंदर अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो शायद काफ़ी सारे और फ़ोन नए आ जाएंगे। सो आज की वीडियो को यहीं रोकते हैं, आपसे जल्दी फिर मुलाकात होगी। बाय।